डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग चलते हैं class 12th के लिए। ट्वेल्थ का chemistry पढ़ना शुरू करते हैं। जैसे कि हम लोग पिछले क्लास में हम लोग हैलाइड्स के बारे में पढ़ रहे थे, ठीक है। हैलाइड्स क्या होते हैं, हैलाइड्स के कितने प्रकार होते हैं, तो इन चीज़ों के बारे में हम लोग पहले डिस्कस किए हुए हैं और कुछ हम लोगों का बचा हुआ है। जैसा कि आपको याद है, पिछले क्लास में हम लोग बेंजिल हैलाइड्स के बारे में तक के पढ़े हैं। अब हम लोग टॉपिक देंगे वाइनिल हैलाइड के बारे में, यानी कि ये कितना नंबर है, तो यू बोले तो ये चौथा नंबर है, क्योंकि तीन ठो हम लोग डिस्कस किए हैं। चौथा वाइनिल हैलाइड, वाइनिल हैलाइड, ठीक है। वाइनिल हैलाइड क्या है इसके बारे में, तो सबसे पहले इसमें हम लोग ये लिखेंगे कि इसका जो जनरल रूल होता है वो क्या होता है कि आप यहाँ पे सी एच टू रखिए, डबल बॉन्ड सी एच और एक्स को ऐड कीजिए, यानी कि वाइनिल हैलाइड का जो फॉर्मेशन होता है कुछ इस तरीके का होता है, C H two double bond C H और इसके साथ जैसे एग्जाम्पल हम लोग देंगे, एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट, जैसे यहाँ पे सी एच टू है, डबल बॉन्ड रहेगा, सी एच रहेगा, यहाँ सिंगल बॉन्ड, यहाँ पे कोई क्लोरीन जोड़ दिए, क्योंकि एक्स का मतलब होता है हैलोजन, हैलोजन की जगह पे एक्स जोड़ दिए तो वो हो गया वाइनिल हैलाइड। यानी कि डबल बॉन्ड के साथ तुरंत जो कार्बन रहता है उसके साथ हैलोजन जोड़ना है। दूसरा एग्जाम्पल, अगर मान लिया कि सी एच थ्री है, फिर यहाँ पे सी एच टू है, फिर यहाँ से सी एच है और यहाँ पे हम लोग बी आर जोड़ दिए। यानी आप देख पा रहे होंगे जहाँ पे डबल बॉन्ड रहता है उस डबल बॉन्ड वाला जो कार्बन रहता है उसके साथ डायरेक्ट अगर एक्स को ऐड करते हैं तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे, वाइनिल हैलाइड। यानी कि जहाँ पे द्विबंध होता है, देखिए द्विबंध हम लोग पहले भी पढ़े हैं, ठीक है, एलील में भी पढ़े हैं, लेकिन वहाँ हम लोग सिंगल बॉन्ड के साथ अटैच्ड देखते थे। लेकिन अगर कोई कार्बन कार्बन के बीच द्विबंधन होगा और द्विबंधन वाला कार्बन से अगर डायरेक्ट एक्स जुड़ेगा उसको हम लोग बोलते हैं वाइनिल हैलाइड। डबल बॉन्ड वाला कार्बन के साथ अगर सीधा अगर कोई एक्स आकर जुड़ता है, डबल बॉन्ड वाला कार्बन है, अगर उसके साथ अगर डायरेक्ट अगर कोई एक्स आकर जुड़ेगा तब हम उसको बोलेंगे क्या, वाइनिल हैलाइड। चलिए आगे है कौन सा है, तो उसका नाम है एरिल हैलाइड। कौन सा नंबर में, पांचवा नंबर में, तो उसका पांचवा देंगे एरिल हैलाइड, एरिल हैलाइड। अब एरिल हैलाइड क्या है इसके बारे में, तो एरिल हैलाइड का जो जनरल रूल होता है ये होता है कि आप बेंजीन बनाइए और बेंजीन के सीधा, बेंजीन के साथ अगर एक्स को ऐड करते हैं तब वो कहलाता है एरिल हैलाइड। जैसा कि हम लोग बेंजीन हैलाइड में पढ़े कि बेंजीन होना चाहिए और बेंजीन के साथ एक कार्बन होना चाहिए, तब उसके साथ अगर एक्स जुड़ता है तब उसको बेंजिल हैलाइड बोलते हैं। लेकिन एरिल किसको कहते हैं? तो एरिल हैलाइड का मतलब हुआ कि कोई भी बेंजीन रिंग के साथ अगर कोई एक्स जुटता है कहीं भी, यहाँ पे भी, इस कार्बन से भी, इस कार्बन से भी, यानी कि डायरेक्ट अगर बेंजीन, इतना तो बेंजीन होता है, जानते हैं ना, इतना बेंजीन होता है। अब इस बेंजीन से अगर डायरेक्ट कहीं भी एक्स ऐड हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एरिल हैलाइड बोलते हैं। एरिल हैलाइड, जैसे इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं, तो इसका एग्जाम्पल होगा, जैसे मान लिया कि एक बेंजीन, बेंजीन बनाएंगे, यहाँ पे ये बेंजीन हो गया। अब मन है कि यहाँ पे हम Cl जोड़ देंगे, तो ये हो गया एरिल हैलाइड का उदाहरण। यानी कि बेंजीन के साथ अगर डायरेक्ट अगर एक्स जुड़ा हो जाए तब हम लोग उसको बोलेंगे एरिल। और भी हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं, तो सबसे पहले बेंजीन तो बनाना ही बनाना है, बेंजीन बना लिया और अब की बार यहाँ पे भी आई जोड़ दिए, आई का मतलब एक्स, एक्स को ही हम लोग बोलते हैं हैलोजन, या इसी से मिला हुआ है बना हैलाइड, तो एक्स जोड़ना है डायरेक्ट, तो ये भी कहलाएगा एरिल। या बोले तो हम लोग कहीं भी कार्बन डायरेक्ट जोड़ना चाहिए बस, ठीक है। ये हो गया बेंजीन। अगर यहाँ पे जा डालेंगे फ्लोरीन, क्योंकि फ्लोरीन भी हैलोजन में आता है, ये भी हो गया एरिल हैलाइड। या फिर तो आप अगला एग्जाम्पल भी बना सकते हैं। देखिए एग्जाम्पल से हम लोगों का क्या होता है, अंदर का सोच डेवलप होता है कि हम लोग कहाँ कहाँ ऐड कर सकते हैं। यहाँ हम लोग एटी को भी ऐड कर सकते हैं जिसका नाम है अनस्टेटाइन, ठीक है। Fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine होता है ना, तो उसी तरीके से हम लोग यहाँ पे ऐड कर सकते हैं और दिख, दिख सकते हैं कि ये भी एरिल हैलाइड में आ सकता है। तो इस तरीके से हम लोग और भी एग्जाम्पल कर सकते हैं। फिलहाल इतना काफ़ी है एरिल हैलाइड के बारे में। चलिए आगे देखते हैं, आगे कौन सा है। तो एरिल के बाद, बाद आता है विसिनल हैलाइड, छठा नंबर, विसीनल हैलाइड, ठीक है। इसी को हम लोग वीक हैलाइड भी बोलते हैं। वीक, वीक का मतलब कमजोर, यानी कि एक तरह का ये कमजोर हैलाइड है, इसीलिए विसिनल हैलाइड को वीक हैलाइड के नाम से भी जाना जाता है। विसिनल को ही हम लोग क्या बोलते हैं, वीक बोलते हैं। तो अब विसिनल हैलाइड या वीक हैलाइड क्या कहलाता है, तो विसिनल हैलाइड या वीक हैलाइड जो फॉर्म होता है उसका जनरल कैटेगरी क्या होता है, तो C H two, C H two और यहाँ पे डायरेक्ट कोई एक्स, यानी कि डबल एक्स, दो गो एक्स डायरेक्ट लगातार जुड़ा होना चाहिए। यानी देखिए विसनल हैलाइड में क्या होते हैं, तो दो कार्बन यानी कि तुरंत लगातार दो लगातार कार्बन से दो हैलोजन जुड़े हुए होते हैं, तब हम इसको बोलते हैं विसनल हैलाइड। दो लगातार कार्बन होना चाहिए और कहीं भी दो लगातार कार्बन में अगर दो दोनों से अलग अलग अगर हम लोगों को हैलोजन जुड़ा हुआ रहे तब उसको बोलते हैं विसनल हैलाइड। तो चलिए इसको लिख भी लेते हैं, लिखा जाए सेकेंड एरो में देकर, ये तो फर्स्ट एरो, ये तो रूप हो गया ना कि इस कंडीशन में होना चाहिए। सेकेंड एरो में लिखेंगे विसिनल हैलाइड में, विसिनल हैलाइड में हैलोजन, हैलोजन दो आसन कार्बन परमाणुओं से, दो आसन, आसन का मतलब होता है उसके आसन में, आसन का मतलब लगातार यानी कि तुरंत, दो आसन, आसन ऐसे आसन नो आसन, दो आसन कार्बन परमाणुओं से जुड़े रहते हैं। जैसे अगर एग्जाम्पल अगर दिया जाए तो ऐसे, जैसे मान लिया कि सी एच टू है, ठीक है, सी एच टू है और यहाँ पे भी है सी एच टू, यहाँ पे भी है सी एच टू और यहाँ पे भी है सी एच थ्री, क्योंकि लास्ट में तो थ्री होता है। अब यहाँ पे भी अगर हम लोगों को एक सी एल जोड़ देंगे, यहाँ पे भी एक सी एल जोड़ देंगे, तब पर भी हम इसको बोलेंगे कौन सा, तो विसिनल हैलाइड। इसको हम लोग बोल देते हैं विसिनल हैलाइड। यानी कि विसिनल हैलाइड में क्या हुआ, तो दो आसन, आसन का मतलब तुरंत दो लगातार कार्बन का परमाणु अगर हैलोजन के साथ जुड़ा हुआ है तब वो हो जाता है विसिनल हैलाइड। दूसरा एग्जाम्पल भी कर लेते हैं, मान लेते हैं कि यहाँ पे सी एच टू है, ठीक है, यहाँ पे सी एच टू है, यहाँ पे सी एच थ्री है, यहाँ पे एक जुड़ गया फ्लोरीन और यहाँ पे जुड़ गया क्लोरीन। तो देखिए ऐसा नहीं समझना है कि दोनों सेम सेम होना चाहिए हैलोजन, दोनों हैलोजन ही होना चाहिए, चाहे फ्लोरीन हो चाहे क्लोरीन हो चाहे कुछ भी हो, दोनों लेकिन लगातार जुड़ना चाहिए, तब हम इसको बोलते हैं विसिनल हैलाइड, ठीक है। तो विसिनल हैलाइड का क्या पहचान है कि दो लगातार कार्बन के परमाणुओं के साथ हैलोजन जुड़ा हुआ होना चाहिए, तब ये कहलाएगा विसिनल हैलाइड। चलिए आगे हम लोग देखते हैं सातवां हैलाइड का नाम क्या है। तो सातवां जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही अच्छा हैलाइड है, जिसको बोलते हैं हम लोग जेम हैलाइड या जैम हैलाइड, जो भी है जेम या जैम हैलाइड, जैम हैलाइड। तो जैम हैलाइड में क्या होता है कि एक ही कार्बन के साथ दो गो हैलोजन जुड़ा रहता है, यानी कि एक ही कार्बन के साथ अगर दो गो अगर हैलोजन जुड़ा रहे तब हम लोग उसको बोलते हैं जैम हैलाइड। जैसे इसका एग्जाम्पल देखते हैं, पहले इसका रूप लिख लेते हैं कि ये किस रूप का होता है, ठीक है। तो ये इसका जो रूप होता है सी एच थ्री सी एच, यहाँ पे भी एक्स, यहाँ पे भी एक्स। देख पा रहे होंगे कि जैम हैलाइड में हो क्या रहा है कि एक ही कार्बन के साथ दो गो हैलाइड जुड़ा हुआ है, यानी कि एक ही कार्बन के साथ अगर दो हैलाइड जुड़े हुए होते हैं तब वो क्या कहलाता है, जैम हैलाइड कहलाता है। जरा इसके बारे में लिख लिया जाए क्या है। लिखेंगे जो हैलोजन, जो हैलोजन एक ही कार्बन से, एक ही कार्बन से, जो हैलोजन एक ही कार्बन से जुड़े रहते हों, जो हैलोजन एक ही कार्बन से जुड़े रहते हों वे जैम हैलाइड कहलाते हैं, वे जैम हैलाइड कहलाते हैं। देखिए यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि ये एक्स एक्स क्या है, हैलोजन है, तो वैसा हैलोजन हमेशा कम से कम दो ठो होना चाहिए, ठीक है, कम से कम ऐसा दो ठो हैलोजन जो एक ही कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है उसको हम लोग बोलते हैं जैम हैलाइड। यानी इसका अगर एग्जाम्पल का अगर बात करें तो ऐसा कुछ हो सकता है, C H three C H C H और एक तरफ फ्लोरीन एक तरफ क्लोरीन। देखिए दो गो हैलोजन हो गया, दोनों सेम भी हो सकता है डिफरेंट भी हो सकता है। जैसे मान लिया कि ऐसा भी बना सकते हैं C H three C H B R और बी आर, देख लीजिए तो ये भी एक जैम हैलाइड कहलाएगा क्योंकि एक ही कार्बन के साथ दो हैलोजन जुड़ा हुआ है। अच्छा हम लोग आगे बात कर लेते हैं एग्जाम्पल नंबर तीन, C H three C H two C H, अब यहाँ से जुड़ा हुआ है, यहाँ से जुड़ा हुआ है एक आयोडीन, एक जुड़ा हुआ है ब्रोमीन, तब पर भी हम उसको बोलेंगे जैम हैलाइड। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एक कार्बन से अगर दो हैलाइड्स अगर जुड़े हुए होते हैं, एक ही कार्बन के साथ दो हैलाइड्स अगर जुड़े हुए होते हैं तब उसको हम लोग बोलते हैं जैम हैलाइड। तो यहाँ पे जैम हैलाइड का एक और थर्ड एग्जाम्पल हो गया। तो इस तरीके से हम लोग जो डिस्कस किए वो टोटली हैलाइड्स के बारे में कि हैलाइड्स कितने तरह का होते हैं। अब जितने तरह का होते हैं मतलब कि सात तरह का होते हैं, तो सातों का पहचान हम लोग देखें कि सातों का क्या-क्या पहचान है, ठीक है। अब पहचान करने के बाद हम लोग सबके बारे में एग्जाम्पल भी किए कि किसको हम लोग कौन सा हैलाइड्स कहते हैं। तो आप इन चीज़ों को जो है प्रैक्टिस करना ही होगा, आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि ये है ही है कार्बनिक रसायन, और कार्बनिक रसायन में अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, चीज़ों को बार-बार रिवाइज नहीं करेंगे, तो ये चीज़ें ध्यान में नहीं रहेगा कि किसको हम लोग विसीनाल बोलते हैं, किसको एरिल बोलते हैं, क्या होता है बेंजिल हैलाइड, क्या होता है एलिल, क्या होता है एल्किल, है ना, क्या होता है जैम हैलाइड। तो सभी हैलाइड्स के बारे में आपको आ, पता होना चाहिए, याद होना चाहिए। चलिए आगे हम लोग टॉपिक्स देते हैं और सीखते हैं।
तो टॉपिक है नेक्स्ट, कार्बन के प्रकार। कार्बन के प्रकार, कि कार्बन के कितने प्रकार होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे नीचे लिखिएगा, कार्बन के कार्बन के मुख्यतः मुख्यतः चार प्रकार होते हैं। कार्बन के मुख्यतः चार प्रकार होते हैं। कार्बन के मुख्यतः चार प्रकार होते हैं। पहला पहला, चलिए, पहला का नाम है, पहला प्राइमरी कार्बन, प्राइमरी कार्बन। दूसरा का नाम है सेकेंडरी, दूसरा का नाम है सेकेंडरी कार्बन, दूसरा का नाम है सेकेंडरी कार्बन। और तीसरा का नाम है, थर्ड में लिखेंगे, तीसरा का नाम है टर्सियरी, टर्सियरी कार्बन। और चौथा का नाम है quaternary, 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 quaternary carbon. यानी कि टोटल मिलाकर अगर बोला जाए तो कार्बन के कितने प्रकार हो गए? चार। पहला का नाम है प्राइमरी कार्बन, दूसरा का सेकेंडरी कार्बन, तीसरा का टर्सियरी कार्बन, चौथा का नाम है क्वाडरनरी कार्बन। अब प्राइमरी कार्बन को हम लोग वन डिग्री कार्बन भी बोलते हैं, वन डिग्री और सी, सी माने कार्बन। सेकेंडरी को टू डिग्री कार्बन भी बोलते हैं, टर्सियरी को थ्री डिग्री कार्बन भी बोलते हैं और क्वाडरनरी को फोर डिग्री कार्बन भी बोलते हैं। तो टोटल मिलाकर कार्बन के कितने प्रकार हो गए? तीन। One degree carbon, two degree carbon, three degree carbon, four degree carbon. तो इस तरीके से जो कार्बन के प्रकार हो गया, टोटल कितना प्रकार हो गया? चार। आइए अब हम लोग सीखते हैं कि वन डिग्री कार्बन कब बोलेंगे, टू डिग्री कार्बन कब बोलेंगे, थ्री डिग्री कार्बन कब बोलेंगे और फोर डिग्री कार्बन कब बोलेंगे। इन चीज़ों को आइए हम लोग डिस्कस करते हैं कि क्या होता है वन डिग्री और क्या होता है second degree, third degree, four degree. तो यहाँ पे एरो देकर लिखेंगे, एरो देकर कार्बन का परमाणु, कार्बन का परमाणु जब एक कार्बन परमाणु से जुड़ा हो तो, एक कार्बन परमाणु से जुड़ा हो तो उसे वन डिग्री कार्बन कहते हैं। फिर वैसे ही लिखेंगे, कार्बन का परमाणु जब एक कार्बन परमाणु से जुड़ा हो तो उसे वन डिग्री कार्बन कहते हैं। अब सेकेंड में लिखेंगे, कार्बन का परमाणु जब दो कार्बन परमाणु से जुड़ा हो, यहाँ पे एक के जगह पे दो लिखेंगे, दो कार्बन परमाणु से जुड़ा, उसे टू डिग्री कार्बन कहते हैं। और फिर वैसे ही थ्री डिग्री में लिखेंगे, कार्बन का परमाणु जब, कार्बन का परमाणु जब तीन कार्बन परमाणु के साथ जुड़ा हो तो, तीन कार्बन परमाणु के साथ जुड़ा हो तो उसे थ्री डिग्री कार्बन कहते हैं, उसे थ्री डिग्री कार्बन कहते हैं। और फिर लिखिएगा, कार्बन का परमाणु जब चार कार्बन परमाणु के साथ जुड़ा हो तो उसे वन, उसे फोर डिग्री कार्बन कहते हैं। कुल मिलाकर चार पॉइंट हम लोग लिखें। सबसे पहला बात कि कार्बन के कितने टाइप्स होते हैं, तो चार टाइप्स होते हैं, primary, secondary, tertiary, quaternary. Primary कब होगा? जब कार्बन का परमाणु एक कार्बन से जुड़ा रहेगा तब हम उसको बोलेंगे वन डिग्री कार्बन। जब कार्बन का परमाणु दो गो कार्बन के साथ जुड़ा रहेगा टू डिग्री कहलाएगा। जब तीन गो कार्बन के साथ जुड़ा रहेगा तीन डिग्री, और जब चार गो कार्बन के साथ जुड़ा रहेगा उसको चार डिग्री कहेंगे। अब आपको पता नहीं चलेगा कि कौन वन डिग्री है और कौन टू डिग्री है और कौन थ्री डिग्री है। चलिए हम एग्जाम्पल के तौर पे एक क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, सी एच थ्री सी, ऊपर भी सी एच थ्री है, नीचे भी सी एच थ्री है, ठीक है। अब यहाँ पे भी सी एच टू है और यहाँ पे सी एच और यहाँ पे सी एच थ्री और यहाँ पे सी एच थ्री, ठीक है। अब इस तरह का टोटल हमें यौगिक दिया रहेगा और इसमें हमें बोलेगा कि आप बताइए कि वन डिग्री वाला टोटल कितना है, इसमें वन डिग्री कार्बन कितना है, टू डिग्री कार्बन कितना है, थ्री डिग्री कार्बन कितना है, फोर डिग्री कार्बन कितना है। सबका संख्या पूछेगा कि आप इस यौगिक को देखकर आप ये बताइए कि वन डिग्री वाला कार्बन कितना है। तो हम अभी क्या बोले कि जब कोई कार्बन का परमाणु एक कार्बन के साथ जुड़ा रहेगा तब हम उसको बोलेंगे कि वो एक डिग्री होगा। इसको चेक करने के लिए जितना भी आपको दिया गया क्वेश्चन में कार्बन है उस कार्बन पे बैठना है। यहाँ पे कार्बन दिख रहा है, यहाँ पे भी आपको बैठना है, सभी कार्बन पे आपको एक एक बार बैठना है, ठीक है।
जहाँ पे आप एक बार बैठ जाइए वहाँ पे आप दोबारा नहीं बैठना है। जैसे मान लिया इस कार्बन से हम बैठना स्टार्ट करते हैं, आप ये समझें कि इस कार्बन पे अगर आप बैठकर चारों तरफ अगर देखेंगे तो एक ही कार्बन न दिखेगा, यानी कि इस कार्बन तो नहीं दिखेगा क्योंकि इससे ये ढक जा रहा है। तो मेरा कहने का मतलब कि इस कार्बन को पर बैठकर आपको चारों तरफ देखना है, तो पहला तो आपको, आप बोलेगा कि सर ये तो दिखेगा, नहीं दिखेगा क्योंकि बॉन्ड नहीं ना है, जिधर बॉन्ड है उधर ही देखना है। तो ये कार्बन के एक तरफ बॉन्ड है तो इधर देखिएगा सिर्फ तो एक कार्बन ही दिखेगा, तो हम बोल देंगे कि ये जो है एक डिग्री कार्बन है। ये वाला कितना डिग्री है, वन डिग्री। अच्छा, फिर इस पे बैठकर देखना है, तो इस पे बैठ कर देखना है तो एक ही बॉन्ड है, ये तो एक ही बॉन्ड से जुड़ा है, और एक बॉन्ड तरफ देखिएगा तो एक ही कार्बन दिखेगा, इसलिए हम बोलेंगे इसको वन डिग्री कार्बन। ठीक है, अब जरा आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, इस पर देखेंगे, इस पर बैठकर तो सिर्फ बॉन्ड इधर है, तो आप इधर देखेंगे तो एक कार्बन दिखेगा, मतलब ये भी कितना डिग्री है, वन डिग्री कार्बन है। लेकिन जब आप इस पे बैठेंगे तो ये कार्बन चारों तरफ से बॉन्डेड है, तो इधर देखिएगा तो इधर भी एक कार्बन दिख गया, इधर भी एक कार्बन, इधर भी एक कार्बन, यहाँ से इधर भी एक कार्बन, यानी इस कार्बन पे बैठ के देखिएगा तो आपको चार कार्बन दिखेगा, इट मीन्स चार डिग्री कार्बन। वही चीजें हम लिखे हुए हैं कि जो कार्बन अगर चार कार्बन से जुड़ा रहेगा वो चार डिग्री कहलाएगा। जरा आप इस कार्बन पे बैठ के देखिए तो इस कार्बन जो पर बैठेंगे तो आपको दो रास्ता है, एक इधर रास्ता है, एक इधर रास्ता है। इधर रास्ते तरफ आप देखेंगे तो एक कार्बन दिखेगा, इधर रास्ते तरफ यहाँ पे देखेंगे, चूंकि हम यहाँ पे बैठे हुए हैं, हर कार्बन पे बैठना है, तो यहाँ पे बैठे हुए हैं तो एक कार्बन यहाँ दिखा, एक कार्बन इधर दिखा, ये बन गया कितना डिग्री, टू डिग्री। अब जरा आप इस कार्बन पे बैठे हैं तो इस कार्बन पे बैठे हैं तो कितना रास्ता, एक रास्ता, दो रास्ता, तीन रास्ता। तो तीन रास्ता है, इसका मतलब तीन कार्बन नहीं हो गया, तीन डिग्री नहीं हो गया। आप कार्बन दिखना चाहिए, अगर आपको कार्बन दिख रहा है तभी आप ये एक सफल रास्ता हुआ। तो इस कार्बन पे बैठने से तीन रास्ता देखने को मिल रहा है। अब तीनों तरफ देखिए तो क्या तीनों तरफ नजर आ रहा है कार्बन, एक नजर आ रहा है, दो तरफ, दूसरे तरफ, तीसरा तरफ, तो ये हो गया थ्री डिग्री कार्बन। अब जरा इस पे बैठना है, इस पे बैठना है तो आपको कितना रास्ता, एक ही रास्ता इधर देखने को है, इधर देखिएगा आप तो सिर्फ एक डिग्री मिलेगा क्योंकि एक कार्बन दिख रहा है, तो वन डिग्री कार्बन। यहाँ पे अगर आप बैठेंगे तो इधर देखिएगा ना सिर्फ, क्योंकि एक ही बॉन्ड है, तो इधर देखिएगा तो एक कार्बन नजर आएगा, वन डिग्री कार्बन। तो टोटल मिलाकर प्यारे साथियों आपको दिख पा रहा होगा कि वन डिग्री कितना है, तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच गो वन डिग्री है, तो वन डिग्री में हो गया पाँच। टू डिग्री कितना बन रहा है, तो टू डिग्री मात्र एक ठो बन रहा है, टू डिग्री एक बन रहा है। तीन डिग्री कितना, तीन डिग्री भी एक, एक पीस बन रहा है, तीन डिग्री। चार डिग्री कितना, तो चार डिग्री भी एक ठो बन रहा है।
ठीक है, तो टोटल मिलाकर, टोटल मिलाकर हमें वन डिग्री मिल रहा है पाँच को, टू डिग्री मिल रहा है वन को, थ्री डिग्री वन को, फोर डिग्री वन। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं और फिर से हम लोग समझते हैं कि वन डिग्री कार्बन और टू डिग्री का पहचान कैसे करते हैं। तो जरा आप नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है। एग्जाम्पल नंबर टू, मान लिया कि ऐसा कुछ है, यहाँ पे है फ्लोरीन, यहाँ सी एच टू, ठीक है, यहाँ पे है सी, इस तरीके से है। फिर अगर बात किया इधर तो इधर भी सी एच टू है, इधर सी एच है सिर्फ, यहाँ सी एच टू है, सी है, एच है, यहाँ एच है, यहाँ सी एल है, ठीक है। इस तरीके से हम लोग टोटल कंप्लीट हो गया। ये क्वेश्चन दिख रहा है, अच्छे से क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन को देखना है और फिर आपको पता करना है कि यहाँ पे जो क्वेश्चन दिख रहा है इसमें कितना वन डिग्री बन रहा है, कितना टू डिग्री बन रहा है, कितना थ्री डिग्री बन रहा है, ठीक है। आप क्वेश्चन को पहचान करने के लिए हम बोले हर कार्बन पे बैठिए, हर कार्बन पे बैठना है। आप ये कार्बन नहीं समझेंगे, ये क्लोरीन है, ठीक है। तो यहाँ क्लोरीन पे नहीं बैठना और नहीं हाइड्रोजन पे बैठना है, कार्बन पे बैठना है। तो जब आप इस कार्बन पे बैठिएगा तो कितना रास्ता, कितना बॉन्ड दिख रहा है आपको? चारों तरफ दिख रहा है, एक इधर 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 दिख रहा है, चार रास्ता तो है। लेकिन क्या चार रास्ता है तो इस रास्ते की ओर देखिएगा तो कार्बन नजर आ रहा है, नहीं आ रहा है। इधर देखिएगा तो कार्बन नजर आ रहा है, नहीं आ रहा है। इधर देखिएगा तो नहीं आ रहा है, क्योंकि ये तो क्लोरीन है। सिर्फ यहाँ बैठने से आपको एक ही कार्बन दिखेगा। अब आप बोलेगा कि सर इसके सामने तो ये भी है, तो भाई आपको तो ये दिखेगा ना, ये तो उसके पीछे है तो ये तो दिखेगा नहीं, आपको ये दिखेगा। तो हम ये बोलेंगे कि ये जो है वन डिग्री कार्बन है, क्योंकि आप ये मत समझें कि जितना बॉन्ड बनाता है उतना कार्बन, कभी नहीं, क्योंकि ये बॉन्ड तो बना रहा है हाइड्रोजन के साथ भी। तो हालांकि हमको जो बॉन्ड दिखाता है वो समझिए कोई एक रास्ता है, देखने का तरीका है। आप यहाँ पे बैठ के इधर देख सकते हैं, इधर देख सकते हैं, लेकिन देखेंगे तो कोई कंफर्म नहीं है कि वो हो ही जाएगा, क्योंकि हमें कार्बन दिखना चाहिए। तो यहाँ से इधर आप देखेंगे तो कार्बन नहीं है, इधर भी कार्बन नहीं है, इधर भी कार्बन नहीं है, क्योंकि ये सी एल है, क्लोरीन है। यहाँ पे देखेंगे तो एक कार्बन दिखेगा, तो यहाँ पे एक डिग्री मिल गया। जरा इस कार्बन पे बैठिए, हम हमेशा बोल रहे हैं सब कार्बन पे बैठना है बारी बारी से। चलिए, तो इस कार्बन पे अगर आप बैठेंगे तो इस कार्बन पे बैठेंगे तो कितना रास्ता, दो रास्ता, एक इधर बॉन्ड बन रहा है, एक इधर बॉन्ड बन रहा है। यहाँ से आप इधर देखेंगे तो एक कार्बन दिखेगा और यहाँ से इधर देखेंगे तो एक कार्बन दिखेगा। तो कुल मिलाकर एक कितना डिग्री कार्बन हो गया, टू डिग्री कार्बन, ठीक है। चलिए अब इस पे तो हम लोग बैठ चुके हैं, अब आपको इस पे बैठना है। तो इस कार्बन पे बैठेंगे आपको कितना रास्ता, तो तीन रास्ता, एक इधर बॉन्ड है, एक इधर बॉन्ड है और एक इधर बॉन्ड है, तो तीन रास्ता है, मतलब कि तीन बॉन्ड है। अगर आप यहाँ बैठे हैं तो इधर तो देखने से फायदा नहीं है क्योंकि कार्बन दिखेगा नहीं, इस यहाँ बैठ के इधर देखेंगे तो एक डिग्री मिल गया। अब यहाँ से ए भी दिखेगा तो कुल मिलाकर ए भी कितना डिग्री हो गया, टू डिग्री कार्बन। अब सभी कार्बन पे बैठ गए, इस कार्बन पे नहीं बैठे, इस कार्बन पे आप बैठिए तो इस पे बैठिएगा तो आपको चार रास्ता मिलेगा, एक इधर, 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 इधर। क्या चारों तरफ आपको कार्बन दिखेगा? कभी नहीं, चारों तरफ कार्बन नहीं दिखने वाला है। तो आप करेंगे क्या, यहाँ से एक तरफ ही कार्बन दिख रहा है, इधर तो दिख नहीं रहा, इधर नहीं दिख रहा, इधर नहीं दिख रहा, तो कुल मिलाकर कितना डिग्री हुआ, वन डिग्री। तो यहाँ से हम लिखेंगे कि वन डिग्री का कार्बन कितना हुआ, एक और दो, दो ही वन डिग्री का कार्बन हुआ, तो यहाँ वन डिग्री में लिख देंगे टू। अच्छा, टू डिग्री वाला कार्बन कितना हुआ, टू डिग्री वाला हुआ एक और एक दो, तो यहाँ हो जाएगा दो। और थ्री डिग्री वाला कोई कार्बन नहीं दिखा, कट कट कर कर कट कर देंगे। चार डिग्री वाला कार्बन कोई नहीं दिखा, कट कर देंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आप समझ पा रहे होंगे कि वन डिग्री कार्बन और टू डिग्री कार्बन और थ्री डिग्री फोर डिग्री क्या होता है। जब एक कार्बन परमाणु अगर चार कार्बन से जुड़ा रहता है, चार डिग्री कहलाता है सिंपल। अगर एक ही कार्बन परमाणु तीन अलग अलग कार्बन से जुड़ा रहता है तो वो थ्री डिग्री कार्बन होता है। चलिए तो हम लोग और आगे कुछ क्वेश्चंस देते हैं, आप इन्हीं क्वेश्चन को पहचान करना। तो क्वेश्चन में लिखिएगा one degree carbon, two degree carbon, three degree carbon तथा चार डिग्री कार्बन की पहचान करें। चार डिग्री कार्बन को पहचान करना है। पहला क्वेश्चन है C H three C H two C H two C H hydrogen chlorine, इस तरीके का है पहला क्वेश्चन। दूसरा question C H three C H C H two C L, एक यहाँ देखिए क्लोरीन है, C H two B R. फिर नेक्स्ट है थर्ड, थर्ड कुछ इस तरीके से है, सी सी एल क्लोरीन है, एफ है, यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ से क्वेश्चन आप जरूर लिखिए। सी एच थ्री है यहाँ पे, ठीक है। ये तीसरा क्वेश्चन हुआ। फिर चौथा क्वेश्चन यहाँ दे रहे हैं, ये फ्लोरीन है, एफ है, फिर सी के साथ जुड़ा हुआ है इधर C S two B R, फिर यहाँ जुड़ा है C H, C H three, C H three, C, iodine है ये, यहाँ पे हाइड्रोजन है, इसी कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है, यहाँ सी एच थ्री है। ये चौथा नंबर क्वेश्चन है। पांचवा question C H three C H two C C L, chlorine है, C H two C H three C, iodine है, यहाँ पे आयोडीन जुड़ा हुआ है, यहाँ क्लोरीन है, देखिएगा अच्छा से। तो इतना बड़ा है। अब इतना बड़ा से मतलब नहीं है, आप one degree two degree three degree को समझ गए होंगे, तो ये चीज़ें बहुत इजी है। तो तीन क्वेश्चन इधर, फर्स्ट सेकेंड थर्ड और फोर फाइव इधर है क्वेश्चन। आप इन पांच क्वेश्चन में one degree two degree three degree four degree कितना कार्बन बन रहा है, आप इन चीज़ों को बनाकर आप ज़रूर भेजेंगे। तब तक आज के क्लास को इतना ही, धन्यवाद।